नमस्कार, फर्स्ट चैप्टर के न्यूमेरिकल हम सोल्व कर रहे थे और उनमें हम 19 न्यूमेरिकल हैं वो सोल्व कर चुके हैं। अब जो आगे के जो लास्ट जो पांच न्यूमेरिकल हैं उनको हम सोल्व करते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है एक पॉइंट बीस कि किसी बिंदु आवेश के कारण उस बिंदु को केंद्र मानकर खींचे गए 10 सेंटीमीटर त्रिज्या के गोलीय गाउसीय पृष्ठ पर, यानी कि ये कोई बिंदु आवेश है यहाँ पर और ये मान लीजिए कितना है, क्यू है, ठीक है। इस बिंदु आवेश के कारण उस बिंदु को केंद्र मानकर, इसको क्या मानना है, सेंटर मानना है, और सेंटर मानकर 10 सेंटीमीटर त्रिज्या का मान लीजिए ये कितनी है, 10 सेंटीमीटर है। 10 सेंटीमीटर त्रिज्या का हम क्या खींच रहे हैं, ये कोई गाउसीय पृष्ठ खींच रहे हैं। गाउसीय पृष्ठ पर विद्युत फ्लक्स कितना है, यहाँ पर फ्लक्स का मान दिया हुआ है फाइव इक्वल्स टू माइनस एक पॉइंट जीरो गुणा दस की घात तीन न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कुलाम, ठीक है। ये इतना क्वेश्चन में दिया हुआ है कि यहाँ कोई बिंदु आवेश है, इसे 10 सेंटीमीटर क्या ये कोई गाउसीय पृष्ठ खींचा गया है और इस पर ये फ्लक्स का मान कितना है, माइनस एक पॉइंट जीरो गुणा दस की घात तीन न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कुलाम। इसका फर्स्ट पार्ट ये पूछ रहा है कि यदि गाउसीय पृष्ठ की त्रिज्या दो गुनी कर दी जाए तो पृष्ठ कितना फ्लक्स गुजरेगा। ये कह रहा है कि यदि यहाँ पर इसकी त्रिज्या दो गुनी कर दी जाए, यानी कि 10 सेंटीमीटर की जगह कितनी कर दी जाए, ये यहाँ पर 20 सेंटीमीटर कर दी जाए, इस प्रकार से कर दी जाए तो यहाँ से जो फ्लक्स होगा वो कितना गुजरेगा, ठीक है। तो गाउस के नियम से, गाउस के नियम से जो फ्लक्स का मान होता है वो किस पर डिपेंड करता है, sigma Q upon epsilon naught, यानी कि इस फॉर्मूले से किस पर डिपेंड करता है, कुल आवेश पर डिपेंड करता है, ठीक है। यहाँ पर इसकी अगर हम त्रिज्या बढ़ाते चलेंगे तो यहाँ पर आवेश की मात्रा कितनी रहेगी, क्यू ही रहेगी, आवेश की मात्रा चेंज नहीं होगी। यहाँ पर आवेश की मात्रा चेंज नहीं हो रही है तो आवेश की मात्रा चेंज नहीं होगी तो यदि हम इसकी त्रिज्या बढ़ा भी देंगे, चाहे दुगनी कर दें, चाहे चार गुनी कर दें, चाहे कितने भी कर दें, उस कंडीशन में जो फ्लक्स का मान होगा वो हमेशा कितना रहेगा, फ्लक्स का मान, क्योंकि क्यू का मान यही रहेगा इसलिए फ्लक्स का मान भी एप्सिलॉन जीरो तो क्या है, कांस्टेंट है, इसलिए फ्लक्स का मान भी क्या रहेगा, माइनस एक पॉइंट जीरो गुणा दस की घात तीन न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कुलाम, यानी कि फ्लक्स का मान चेंज नहीं होगा। उसके बाद में पूछा जा रहा है कि इस बिंदु आवेश का मान कितना होगा, तो हमें फाई का मान दिया हुआ है, हमें इस बिंदु आवेश सिग्मा क्यू की जगह कितना है, क्यू बटा एप्सिलॉन जीरो, इस क्यू का मान पूछा जा रहा है तो क्यू बराबर कितना हो जाएगा, क्यू बराबर हो जाएगा फाई इंटू एप्सिलॉन नोट, और फाई का मान कितना, माइनस एक पॉइंट जीरो गुणा दस की घात तीन गुणा एप्सिलॉन नोट का मान होता है आठ पॉइंट आठ पांच गुणा दस की घात माइनस बारह। इसको इससे गुणा करेंगे तो आ जाएगा माइनस आठ पॉइंट आठ पांच गुणा ये दस की घात तीन और दस की घात माइनस बारह हो जाएगा दस की घात माइनस नौ। ये किसका मान आ जाएगा, क्यू का मान, ठीक है। तो क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, क्वेश्चन में पूछा जा रहा है बिंदु आवेश का मान क्या है, तो बिंदु आवेश का मान है माइनस आठ पॉइंट आठ पांच गुणा दस की घात माइनस नौ कुलाम, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं क्यू बराबर माइनस आठ पॉइंट आठ पांच गुणा ये हो जाएगा नैनो कुलाम। एक नैनो कुलाम बराबर कितना होता है, दस की घात माइनस नौ कुलाम, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि 10 सेंटीमीटर त्रिज्या के चालक गोले पर अज्ञात परिमाण का कोई आवेश है, ठीक है, 10 सेंटीमीटर का कोई चालक गोला है यहाँ पर, ये 10 सेंटीमीटर त्रिज्या है यहाँ पर, इसकी जो त्रिज्या वो कितनी है 10 सेंटीमीटर, और इस पर अज्ञात आवेश मान लीजिए वो कितना है Q है। यदि गोले के केंद्र पर 20 सेंटीमीटर दूरी पर विद्युत क्षेत्र, यानी कि गोले के केंद्र से 20 सेंटीमीटर की दूरी पर, ये 10 सेंटीमीटर दूरी पर Q है और यहां से 20 सेंटीमीटर की दूरी मान लीजिए यहां से लेकर यहां तक ये 20 सेंटीमीटर की दूरी पर ये क्या कह रहा है, विद्युत क्षेत्र का मान, इस पॉइंट पर विद्युत क्षेत्र का मान क्या है, त्रिज्यतः अंतर्मुखी है, यानी कि त्रिज्या के अनुसार इसके अंदर की ओर है। अंतर्मुखी का मतलब क्या हो गया, त्रिज्या के अनुसार क्या है, रेडियली इसके इनवर्ड हो गए, अंदर की ओर हो गया। आउटवर्ड होता तो क्या हो जाता, बाहर की ओर, यानी कि जो ई की डायरेक्शन वो क्या है, इधर है, ठीक है, विद्युत क्षेत्र। और इस ई का मान कितना है, ई का मान है 1.5 गुणा दस की घात तीन न्यूटन पर कूलाम। तो गोले पर नेट आवेश का मान ज्ञात करना है हमें, किसका मान ज्ञात करना है, जो कुल चार्ज है उसका मान ज्ञात करना है, ठीक है। तो यहां पर आवेश का मान ज्ञात करने के लिए हम क्या बनाएंगे, इसको इसको बना लेंगे, यहां पर हम इसको बना लेंगे गाउसीय पृष्ठ, ठीक है। तो इसको गाउसीय पृष्ठ बना लेंगे तो यहाँ ये अगर ये सेंटर कितना O है और O से ये दूरी कितनी है, यहाँ 20 सेंटीमीटर है, जो R बराबर 20 सेंटीमीटर है, या R बराबर 20 गुणा इसको सेंटीमीटर से मीटर में चेंज करेंगे तो कितना हो जाएगा, 20 गुणा दस की घात माइनस दो मीटर, ये यहाँ पर दिया हुआ है। तो हमने एक टॉपिक किया था कि गोले कोश के कारण या चालक गोले के कारण, दोनों के लिए एक ही था, चालक गोले, गोले के कारण इसके किसी बिंदु पर, इसके किसी बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान हमने ज्ञात किया था। और वहां पर उसमें जो बिंदु P लिया था वो लिया था या तो गोले के क्या था, बाहर था, या क्या था, गोले के पृष्ठ पर था, या क्या था, गोले के अंदर है। यहां पर ये, यहां पर इस पर क्या है, ये चार्ज कितना है, Q है, और इस चार्ज के कारण इस बिंदु पर यहां पर ये क्या हो गया, बाहर की ओर हो गया। ये जो R का मान है, स्मॉल r का मान क्या है, इस गोले की त्रिज्या वो मान लीजिए कितनी है, कैपिटल R, उस कैपिटल R से क्या ज्यादा, यानी कि ये बिंदु P क्या गोले के बाहर स्थित है, तब हमने उसका विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान ज्ञात किया था। और वहां पर जो E का मान आया था वो E का मान आया था E बराबर आया था, E बराबर आया था के क्यू बट्टा आर स्क्वायर। लेकिन उसमें ये था कि वहां पर जो E की जो डायरेक्शन थी वो क्या थी, बाहर की ओर थी, यानी कि ये जो ds यहाँ पर हम अल्पांश ले रहे थे, ds की डायरेक्शन क्या थी, बाहर की ओर, और E की भी डायरेक्शन क्या थी, बाहर की ओर, तो दोनों के मध्य जो कोण बन रहा था वो कितना बनेगा, 0 डिग्री। इस कंडीशन में क्या ds और E के मध्य ये क्या है, कोण जो बन रहा है वो कितना बन रहा है, 180 बनेगा। भाई ds की डायरेक्शन क्या है, इधर है, E की डायरेक्शन क्या है, इधर है, कोण कितना बनेगा 180, और E ds cos 180 का मान कितना होता है, माइनस एक। तो इस कंडीशन में इसका मान कितना आएगा, माइनस ई डी एस। तो इस कंडीशन में यहां पर E का, E की जगह क्या लगाना पड़ेगा, माइनस ई लगाना पड़ेगा।
आप समझ गए होंगे यहाँ पर माइनस ई क्यों लिया, क्योंकि यहाँ पर जो ई की डायरेक्शन वो क्या है, अंदर की ओर है, इसलिए यहाँ पर मैंने माइनस ई लिया। तो ई का मान दिया हुआ है, आर का मान दिया हुआ है, के का मान हमें पता है, क्यू का मान हमें क्या करना है, ज्ञात करना है। पूछ रहा है कि गोले पर नेट आवेश का मान कितना है, तो यहाँ से क्यू बराबर कितना हो जाएगा, minus E into R square बट्टा कितना हो जाएगा के, और क्यू बराबर माइनस ई का मान दिया हुआ है एक पॉइंट पांच गुणा दस की घात तीन गुणा आर का मान है बीस गुणा दस की घात माइनस दो गुणा बीस गुणा दस की घात माइनस दो, क्योंकि क्या है स्क्वायर है, और इसका मान कितना है, के का मान होता है नौ गुणा दस की घात नौ। ठीक है, अब यहां से इसको तीन से काटेंगे तो ये तो कितना हो जाएगा तीन बार, और ये हो जाएगा यहां पर पॉइंट पांच। ठीक है, फिर Q बराबर यहां पर माइनस का चिन्ह ऐसा कैसा, दस की घात तीन और दस की घात माइनस चार, ये हो जाएंगे दस की घात माइनस एक, दस की घात माइनस एक गुणा दस की घात नौ ऊपर जाएगा तो जाएगा दस की घात माइनस नौ, और ये बट्टा में क्या आ गया, तीन आ गया। ठीक है, फिर बच गया ये पॉइंट पांच गुणा, और यहाँ पर ये बच गया बीस गुणा बीस, बीस गुणा बीस कितना हो जाएगा, बीस गुणा बीस हो जाएगा चार सौ। ठीक है, और पॉइंट पांच को लिख सकते हैं हम गुणा पांच गुणा दस की घात माइनस एक लिख सकते हैं। ठीक है, इसको सोल्व करेंगे तो कितना आएगा, इसको यहाँ पर सोल्व कर लेते हैं, तो यहाँ पर आएगा, इसकी वैल्यू आएगी Q बराबर, Q बराबर आ जाएगा माइनस चार सौ गुणा यहाँ पर कितना है पांच गुणा दस की घात माइनस एक माइनस नौ और माइनस एक, ये हो गए दस की घात कितने हो गए, दस की घात माइनस ग्यारह। ठीक है, और बट्टा कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा यहाँ पर। फिर इसको आगे सोल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, Q बराबर ये हो जाएगा पांच गुणा चार कितना हो गया, पांच गुणा चार हो गया बीस गुणा ये आ गया दस की घात दो माइनस गुणा दस की घात माइनस ग्यारह और बट्टा कितना आ गया, तीन आ गया। Q बराबर माइनस ये बीस में भाग देंगे तीन का तो कितना आ जाएगा माइनस और छह पॉइंट छह सात लगभग गुणा दस की घात दो और दस की घात माइनस ग्यारह हो जाएगा दस की घात माइनस नौ कुलाम, यानी कि जो नेट आवेश का मान कितना होगा माइनस छह पॉइंट छह सात गुणा दस की घात माइनस नौ कुलाम। माइनस का चार्ज होने के कारण जो ई की डायरेक्शन क्या थी, इसके पास की ओर थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं कि 2.4 मीटर व्यास के किसी एक समान आवेशित चालक गोले, चालक गोले का जो व्यास है वो कितना दे रखा है, ये कोई चालक गोला है और इसका व्यास का मान दे रखा है 2.4 मीटर, तो इसकी त्रिज्या कितनी हो जाएगी 2.4 बट्टा दो, या आर बराबर कितना हो जाएगा 1.2 मीटर, यानी कि इसकी त्रिज्या कितनी हो गई 1.2 मीटर। एक समान आवेशित चालक गोले का पृष्ठ आवेश घनत्व है, पृष्ठ आवेश घनत्व है यानी कि पृष्ठ आवेश घनत्व को हम किससे दर्शाएंगे, यहां पर सिग्मा बराबर हो जाएगा Q बट्टा A।
एकांक पृष्ठ पर उपस्थित आवेश की मात्रा, इसको बोलते हैं पृष्ठ आवेश घनत्व। तो यहां से हमें किसका मान दिया हुआ है, सिग्मा का मान दिया हुआ है। सिग्मा का मान कितना दिया हुआ है, 80 माइक्रोकुलाम पर मीटर स्क्वायर, या सिग्मा बराबर 80 गुणा दस की घात माइनस छह कुलाम पर मीटर स्क्वायर। गोले पर आवेश का मान ज्ञात करना है तो Q का मान ज्ञात करना है, तो यहां से Q बराबर कितना हो जाएगा, सिग्मा इंटू A, या Q बराबर हो जाएगा सिग्मा का मान हो गया 80 गुणा दस की घात माइनस छह गुणा A। A क्या हो गया, गोले का क्षेत्रफल। तो गोले का क्षेत्रफल कितना होता है, four pi R square. Q बराबर कितना हो जाएगा, 80 गुणा दस की घात माइनस छह गुणा चार गुणा, ठीक है, ये कितना हो जाएगा तीन पॉइंट एक चार गुणा आर का मान कितना एक पॉइंट दो, यानी कि एक पॉइंट दो गुणा एक पॉइंट दो, ठीक है। और इसको हम क्या कर सकते हैं, आराम से सोल्व कर सकते हैं। तो ये किसकी वैल्यू आ जाएगी, Q की वैल्यू आ जाएगी। फिर पूछ रहा है गोले के पृष्ठ से निर्गत फ्लक्स का मान। अब देखिए अपने पास में किसका मान आ गया, Q का मान आ गया, ठीक है। अगर Q का मान आ गया तो फाई का फॉर्मूला क्या होता है, सिग्मा Q बटा एप्सिलॉन नॉट. तो फाई बराबर कितना आ जाएगा, सिग्मा Q का मान हम क्या कर लेंगे, यहां से ज्ञात कर लेंगे। मान लीजिए कितना आ रहा है, x कूलाम आ रहा है, तो यहाँ पर क्या रख दें, x कूलाम बटा एप्सिलॉन जीरो का मान कितना होता है, आठ पॉइंट आठ पांच गुणा दस की घात माइनस बारह। इसको सोल्व करेंगे तो किसका मान आ जाएगा, फ्लक्स का मान आ जाएगा, ठीक है। तो हमें किसका मान दिया हुआ है, सिग्मा का मान दिया हुआ है, आर का मान दिया हुआ है, और पूछ रहा है आवेश का मान, तो हम फॉर्मूला कौन सा लगाएंगे, ये लगाएंगे यहाँ पर पृष्ठ आवेश घनत्व वाला फॉर्मूला, क्योंकि हमें दिया हुआ क्या है, पृष्ठ आवेश घनत्व। फिर पूछ रहा फ्लक्स का मान। अब अगर आवेश का मान है तो हमें, हम कौन सा फॉर्मूला लगा सकते हैं, गाउस के नियम वाला फॉर्मूला लगा सकते हैं कि फाई बराबर क्या होता है, सिग्मा क्यू बटा एप्सिलॉन नॉट, और उससे हम फ्लक्स का मान आराम से ज्ञात कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि कोई अनंत रेखिक आवेश, यानी कि जो आवेश का वितरण है वो क्या है, एक रेखा पर है या एक तार पर है जिसकी लंबाई क्या है, बहुत ज्यादा है, ठीक है। अनंत रेखिक आवेश दो सेंटीमीटर दूरी पर नौ गुणा दस की घात चार न्यूटन पर कूलाम का विद्युत क्षेत्र उत्पन्न, उत्पन्न करता है। ई का मान कितना है, नौ गुणा दस की घात चार न्यूटन पर कूलाम। और अनंत रेखीय आवेशित तार है, यानी कि इस प्रकार से कोई तार है और इस पर आवेश का वितरण है और इससे निकट किसी बिंदु पर, आर दूरी पर स्थित किसी बिंदु P पर हमने गाउस के नियम की सहायता से एक टॉपिक किया था और उसकी सहायता से जो E का जो फॉर्मूला आया था, E बराबर आया था टू के लेमडा बट्टा आर, यहां से ये टॉपिक हमने कर लिया है। तो इसका मान कितना आ रहा है, E बराबर टू के लेमडा बट्टा आर। क्वेश्चन में आगे क्या है, रेखिक आवेश घनत्व है, यानी कि हमें किसका मान ज्ञात करना है, लेमडा का मान ज्ञात करना है। तो यहां से लेमडा बराबर कितना हो जाएगा, ई आर बट्टा कितना हो जाएगा टू के, या लेमडा बराबर ई का मान दिया हुआ नौ गुणा दस की घात चार गुणा गुणा आर का मान, यानी कि यहाँ से, यहाँ से कितनी दूरी पर है, दो सेंटीमीटर की दूरी पर। आर बराबर कितना दिया हुआ है, दो सेंटीमीटर, या आर बराबर कितना हो जाएगा, दो गुणा दस की घात माइनस दो मीटर, यानी कि दो गुणा दस की घात माइनस दो मीटर बटा दो गुणा के का मान कितना होता है, कूलाम नियतांक का हो जाएगा नौ गुणा दस की घात नौ, तो नौ से नौ ये कैंसिल हो गया, दो से क्या हो गया, दो कैंसिल, लेमडा बराबर कितना आ जाएगा, दस की घात चार गुणा दस की घात माइनस दो गुणा दस की घात ऊपर जाए नौ ऊपर जाएगा तो दस की घात माइनस नौ, तो लेमडा बराबर कितना आ जाएगा, दस की घात चार गुणा दस की घात माइनस ग्यारह, तो कितना आ जाएगा लेमडा बराबर दस की घात माइनस ग्यारह और प्लस चार कितने हो गए, दस की घात माइनस सात, ठीक है। और इसका मात्रक कितने, इसका मात्रक क्या हो जाएगा, लेमडा बराबर हम लिखते हैं क्यू बट्टा एल, यानी कि इसका मात्रक हो जाएगा कूलाम पर मीटर, ठीक है। तो क्या पूछा जा रहा है कि रेखिक आवेश घनत्व का मान कितना होगा, तो रेखिक आवेश घनत्व का मान होगा दस की घात माइनस सात कूलाम मीटर। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि दो बड़ी पतली धातु की प्लेटें एक दूसरे के समांतर, एक दूसरे के समांतर वह क्या है, निकट है। मान लीजिए कोई धातु की प्लेटें हैं इस प्रकार से, ये कोई धातु की प्लेटें हैं इस प्रकार से, इस प्रकार से ये कोई दो धातु की प्लेटें हैं और ये, और एक दूसरे के समांतर है, ये एक दूसरे के क्या है, समांतर है। अब इसको आप थ्री डी में इसको देखेंगे तो इस प्रकार से ये धातु की प्लेटें, एक प्लेट ऐसे है और दूसरी प्लेट क्या है ऐसे, इस प्रकार से है। तो इसको जेड एक्सिस को दर्शाने के लिए मैंने इसको ऐसे दर्शाया है, ठीक है। फिर क्या कह रहा है, धातु की प्लेटें एक दूसरे के समांतर वह क्या है, निकट है, एक दूसरे के निकट है। इनके भीतरी फलकों पर पृष्ठ आवेश घनत्व के चिन्ह क्या है, विपरीत है। पृष्ठ आवेश घनत्व, पृष्ठ आवेश घनत्व का मतलब क्या हो गया, पृष्ठ आवेश घनत्व सिग्मा बराबर क्यू बट्टा ए, ठीक है। यानी कि इसके विपरीत चिन्ह है, इसका मतलब क्या, एक पर कौन सा आवेश हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, विपरीत चिन्ह का मतलब ये हुआ, और एक पर क्या हो जाएगा, माइनस। तो मान लीजिए इस पर कौन सा चार्ज है, इस पर प्लस चार्ज और इस पर कौन सा चार्ज है, माइनस चार्ज। फिर पूछ रहा है, हाँ, फिर बता, फिर बता रहा है कि तथा इनका निक-, इनका परिमाण कितना है, सत्रह गुणा दस की घात माइनस बाईस कूलाम पर मीटर स्क्वायर, यानी कि दोनों के लिए सिग्मा का मान कितना है, सत्रह गुणा दस की घात माइनस बाईस कूलाम पर मीटर स्क्वायर परिमाण, ठीक है। यहाँ पर प्लस माइनस से कोई मतलब नहीं है। पहला क्वेश्चन है कि पहली प्लेट के बाह्य क्षेत्र में कितना विद्युत क्षेत्र होगा। ये पहली प्लेट, इसका बाह्य विद्युत क्षेत्र कौन सा हो जाएगा, यहाँ पर होगा। ये पहली प्लेट है, मान लीजिए ये कौन सी प्लेट है, फर्स्ट है, ये कौन सी है, सेकंड है। क्वेश्चन में पूछा जा रहा है पहली प्लेट के बाह्य क्षेत्र में विद्युत क्षेत्र कितना होगा, ठीक है। तो देखिए इस पॉइंट पर इस धातु के कारण, इस धातु की प्लेट के कारण प्लस है यहाँ पर, तो इसके कारण मान लीजिए विद्युत क्षेत्र आ रहा है वो कितना आ रहा है, ई वन आ रहा है, इसके कारण जो विद्युत क्षेत्र आएगा वो कितना आएगा, ई टू आएगा। तो इस प्लेट के कारण इस पॉइंट पर जो विद्युत क्षेत्र की डायरेक्शन होगी प्लस के कारण क्या होगी, दूर की ओर, ये किसकी डायरेक्शन हो जाएगी, ई वन की।
फिर माइनस के कारण इस पॉइंट पर विद्युत क्षेत्र की डायरेक्शन क्या हो जाएगी, इसके पास की ओर, क्योंकि यहाँ पर क्या मानते हैं हम, जहां जो पॉइंट लेते हैं उस पर क्या मानते हैं, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज मानते हैं क्यू जीरो। तो यहाँ पॉजिटिव इसमें क्या होगा, अट्रैक्शन होगा, यानी कि क्यू जीरो को क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा, यानी कि इसके पास की ओर। तो ई टू की डायरेक्शन क्या हो जाएगी, इसके पास की ओर, ठीक है। तो यहाँ पर ई वन और ई टू क्या हो गए, एक दूसरे के क्या हो गए, विपरीत हो गए। हमें किसका मान दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है सिग्मा का मान, हमें दिया हुआ है सिग्मा का मान। अब देखिए इस धातु की प्लेट के कारण जो विद्युत क्षेत्र का मान आता है वो कितना आता है, ई बराबर आता है सिग्मा बट्टा टू एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। किसी एक धातु की प्लेट के कारण विद्युत क्षेत्र का जो फॉर्मूला होता है वो होता है ई बराबर सिग्मा बट्टा टू एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। तो ई वन का मान कितना हो जाएगा, ई वन का मान हो जाएगा यहाँ पर, इसके लिए सिग्मा का मान तो दोनों के लिए सेम है, सिग्मा बटा two epsilon naught, epsilon naught क्या कांस्टेंट है, और ई टू की वैल्यू भी कितनी हो जाएगी, सिग्मा बटा टू एप्सिलॉन नॉट। इसलिए परिणामी विद्युत क्षेत्र का मान कितना आ जाएगा, E one minus E two या E two minus E one, दोनों मान क्या है, बराबर है। तो कितना आ जाएगा, ई बराबर सिग्मा बटा two epsilon naught minus sigma बटा टू एप्सिलॉन नॉट बराबर कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। ध्यान क्या रखना है, ध्यान ये रखना है कि किसी एक धातु की प्लेट के कारण या एक चादर के कारण जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान होता है वो क्या होता है, ई बराबर होता है सिग्मा बटा टू एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है दूसरी प्लेट के बाह्य क्षेत्र में ई का मान कितना होगा। तो दूसरी प्लेट के बाह्य क्षेत्र में देखिए सत्रह गुणा दस की घात माइनस बाईस कूलाम पर मीटर स्क्वायर, इसको ऐसा कैसा रख लेते हैं, यानी कि यहां पर हमें ज्ञात करना है। इस बार पॉइंट पी कहां पर है, यहां पर, पहले कहां पर था, यहां पर है। अब देखिए इस पॉइंट पी पर इस प्लेट के कारण प्लस के कारण क्या होगा, दूर की ओर, तो ई वन की डायरेक्शन क्या हो जाएगी, इधर। इसके कारण ये नेगेटिव प्लेट क्या करेगी, इसको आकर्षित करेगी इसके पास की ओर, यानी कि ई टू की डायरेक्शन क्या हो जाएगी, इधर हो जाएगी। परिणामी विद्युत क्षेत्र कितना हो जाएगा वापस E one minus E two, क्योंकि एक दूसरे के क्या है, विपरीत है, और ई बराबर कितना हो जाएगा, सिग्मा बटा टू एप्सिलॉन जीरो, एक के कारण सिग्मा बटा टू एप्सिलॉन जीरो, तो ई का मान कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो दूसरी प्लेट के बाहर भी जो परिणामी विद्युत क्षेत्र का मान है वो कितना होगा, जीरो होगा। अगला क्वेश्चन है प्लेटों के बीच में विद्युत क्षेत्र का मान कितना होगा, यानी कि इस पॉइंट पर हमें देखना है विद्युत क्षेत्र का मान कितना होगा। तो इस पॉइंट पर P कहां पर, यहां पर है, इस पॉइंट पर इस प्लस के कारण यहां जो आवेश होगा वो क्या होगा, दूर की ओर जाएगा, यानी कि E1 की डायरेक्शन क्या हो जाएगी, दूर की ओर, ठीक है। फिर माइनस के कारण ये जो यहां पर जो चार्ज है वो क्या होगा, इसकी ओर आकर्षित होगा, माइनस के कारण इसके पास की ओर होगी, माइनस के कारण ये जो चार्ज है टेस्ट चार्ज वो क्या होगा, इसकी ओर अट्रैक्ट होगा, क्योंकि ये पॉजिटिव होता है। तो E2 की डायरेक्शन भी क्या हो जाएगी, इधर हो जाएगी, यानी कि E1 और E2 की डायरेक्शन क्या है, एक ही तरफ है। तो जो परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या हो जाएगी, E बराबर E1 plus E2, तो E बराबर कितना हो गया, सिग्मा बटा टू एप्सिलॉन जीरो इस एक प्लेट के कारण, फिर दूसरे प्लेट के कारण भी कितना है, सिग्मा बटा टू एप्सिलॉन जीरो, तो E बराबर कितना आ गया यहाँ पर, टू सिग्मा बटा टू एप्सिलॉन नोट जुड़ गए। यहां से कितना आ गया ई का मान, सिग्मा बटा एप्सिलॉन नोट। सिग्मा का मान हमें दिया हुआ है, ई बराबर कितना आ जाएगा सत्रह गुणा दस की घात माइनस बाईस बटा यहाँ पर एप्सिलॉन जीरो का मान कितना आ जाएगा आठ पॉइंट आठ पांच गुणा दस की घात माइनस बारह। मान लीजिए इसे कितने बार कट गया, दो बार कट गया, और ये ऊपर जाएगा तो प्लस बारह हो जाएगा, तो ई का मान कितना आ जाएगा, ई का मान आ जाएगा यहाँ पर दो गुणा दस की घात माइनस बाईस और दस की घात प्लस बारह। यहाँ पर बाईस में से बारह जाएंगे तो ये कितने बच जाएंगे, दस की घात माइनस दस। ई का मान कितना आ जाएगा, दो गुणा दो गुणा दस की घात माइनस दस, ठीक है, और इसका मात्रक हो जाएगा न्यूटन पर कूलाम। यानी कि प्लेटों के बीच में जो टोटल विद्युत क्षेत्र होगा, जो कुल विद्युत क्षेत्र होगा वो कितना होगा, सिग्मा बटा एप्सिलॉन नोट। और सिग्मा का मान दिया हो तो मान रखेंगे, सोल्व करेंगे तो मान कितना आ जाएगा, लगभग दो गुणा दस की घात माइनस दस न्यूटन पर कूलाम। हमने फर्स्ट चैप्टर के सारे क्वेश्चन है वो क्या कर लिए हैं, सोल्व कर लिए हैं। आप इनको देखिए और इससे पहले वाले वीडियो भी देखिए, बहुत सारे कंसेप्ट क्लियर होंगे। फिर भी कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं। धन्यवाद।